दोस्तों, जब आप Jio TV को यूज़ करेंगे आपको एक माउस चाहिए होगा दोस्तों, क्योंकि एक एक बार Jio TV काम नहीं करेगा दोस्तों, तब आप तब आपका माउस इन्वर्ट हो जाएगा, मतलब आपका माउस अच्छी तरह से काम नहीं करेगा। तब आप इस माउस को यूज़ करके यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। आप देख सकते हैं दोस्तों, मैं टीवी गाइड के ऊपर ले जाकर आपको शो कर देता हूँ। इस माउस की मदद से आप Jio TV को फुल स्क्रीन में देख सकते हैं। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आपको ये वाला माउस बहुत काम आ जाए आ जाएगा, जो कि आपके रिमोट के अंदर ही रहता है। तो चलिए इसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। इसे दोस्तों, ये एक एप्लीकेशन है दोस्तों, इसे आप PlayStore से इंस्टॉल कर सकते हैं। इसका नाम है mouse for Android TV toggle, इसका नाम है दोस्तों। अगर आपके PlayStore में नहीं मिल रहा है तो आप मुझे INSTAGRAM पर मैसेज कर सकते हैं। INSTAGRAM का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा और कमेंट सेक्शन में भी मिलेगा दोस्तों। तो पहले आप हम इसे अनइंस्टॉल करेंगे, अनइंस्टॉल करके इसे फिर से इंस्टॉल करके बताऊंगा दोस्तों। तो इधर आप देख सकते हैं दोस्तों, मैं अनइंस्टॉल कर रहा हूं और ये हो गया अनइंस्टॉल। तो मेरे पास इसका APK file है दोस्तों, तो उसे ही मैं इंस्टॉल करके दिखाऊंगा। इधर आप देख सकते हैं दोस्तों, मेरे पास Jio TV APK है दोस्तों और माउस टॉगलर का भी APK है। तो इसे हम इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के बाद आपको इसे ओपन करना होगा। ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद इधर आप ऊपर देख सकते हैं दोस्तों, नॉट ग्रांटेड, नॉट ग्रांटेड, सबको नॉट ग्रांटेड बोल के आ रहा है। तो इसे कैसे सॉल्व करें, तो इसके लिए आपको बैक आना पड़ेगा। बैक आने के बाद सेटिंग में जाना होगा। सेटिंग में जाकर डिवाइस प्रेफरेंसेस और उसके नीचे पूरा नीचे आइए दोस्तों। आने के बाद इधर आपको एक्सेसिबिलिटी बोल के ऑप्शन मिलेगा, इसे ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद इधर आप देख सकते हैं माउस टॉगल सर्विस बोल के है, इसे ऑफ है दोस्तों, इसे आप ऑन कीजिए। ऑन करने के बाद इधर आप देख सकते हैं एक परमिशन ग्रांटेड हो चुका है और ओवरले परमिशन अभी नॉट ग्रांटेड हो चुका है। तो इसे सॉल्व करने के लिए आपको फिर से बैक आना होगा। बैक आने के बाद सेटिंग में जाना होगा। सेटिंग में जाकर ऐप्स में जाइए दोस्तों, ऐप्स में और इधर स्पेशल ऐप एक्सेस, इसके ऊपर क्लिक कीजिए। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद डिस्प्ले और अदर ऐप्स बोल के ऑप्शन आएगा, उसे क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद इधर आपको वो ऐप ढूंढना पड़ेगा दोस्तों। तो ये रहा वो ऐप, इसे इसे एनेबल कीजिए दोस्तों, ऑलो कीजिए। ऑलो करने के बाद सारे परमिशन इसे दे देने के बाद नेक्स्ट स्टेप आपको मैं बताऊंगा दोस्तों।
इधर आप देख सकते हैं दोस्तों, सारे परमिशन ग्रांट हो चुके हैं, सारे ग्रीन पर हो जाएँगे, रनिंग रनिंग आ रहा है। तो नेक्स्ट आपको क्या करना है, नीचे आना है दोस्तों। नीचे आने के बाद इधर आप देख सकते हैं दोस्तों, डिटेक्ट का डिटेक्ट का बटन आ रहा है, उसके ऊपर क्लिक कीजिए। डिटेक्ट के ऊपर क्लिक करने के बाद आप कौन सा भी एक रिमोट का बटन है ना, उसे दबा के रखना दोस्तों। फिलहाल मैं बैक का बटन ही यूज़ करूँगा, क्योंकि मैं सारे बटन यूज़ करके देख चुका हूँ दोस्तों, इसलिए मैं बैक का बटन ही यूज़ करूँगा। तीन सेकंड तक आपको इसे बैक बटन को प्रेस करके प्रेस एंड होल्ड करना है। तो चलिए दोस्तों, मैं प्रेस एंड होल्ड करूँगा। जब मैं रिलीज़ करूँगा, इधर आप देख सकते हैं कुछ आ रहा है, confirm your changes, do you really want to set key four as new boss key. तो हाँ, हमें सेट करना है दोस्तों, इसे यस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपका काम हो चुका है। बैक आना होगा। बैक आने के बाद अब जब भी आपको माउस का ज़रूरत पड़ेगा, तीन सेकंड तक आपको प्रेस एंड होल्ड करना है दोस्तों, ये बैक वाला बटन प्रेस एंड होल्ड करने के बाद इधर माउस आएगा, आप इसे यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको स्क्रॉल करना है तो एक बार एक बार बैक बटन प्रेस कीजिए, एक बार प्रेस कीजिए। इधर आप नीचे देख सकते हैं स्क्रॉल मोड ऑन हो चुका है। जब आप ऊपर नीचे का बटन प्रेस करेंगे तब ये स्क्रॉल हो जाएगा। और फिर से आपको माउस चाहिए तो फिर से एक बार एक ही बार आपको बैक बटन प्रेस करना होगा और ये माउस में कन्वर्ट हो जाएगा। जब इसका काम खत्म होगा, ऐसा इसे हटाना चाहना चाहते हैं तो बैक बटन को आप तीन सेकंड तक प्रेस कीजिए। प्रेस करने के बाद इधर आप देख सकते हैं डी पैड मोड बोल के नीचे लिखा हुआ आ रहा है। अब अब आपका माउस परफेक्ट तरीके से यूज़ हो रहा है। तो चलिए दोस्तों, इसे एक बार Jio TV को यूज़ कर, Jio TV में यूज़ करके देखेंगे। तो ये हमारा लोड हो चुका है ऐप। मैं बैक बटन का बैक बटन को तीन सेकंड तक प्रेस एंड होल्ड करूंगा। इधर आप देख सकते हैं टीवी गाइड बोल के ऑप्शन आ रहा है, इसके ऊपर क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद इसको नीचे लेकर आऊँगा और स्क्रॉल करने के लिए एक बार प्रेस करूंगा बैक बटन को। और आप देख सकते हैं दोस्तों स्क्रॉल हो रहा है। आपको लेफ्ट और राइट स्क्रॉल करना है तो ये left left right button use कर सकते हैं। तो दोस्तों इधर आप देख सकते हैं सारे टीवी चैनल्स लोड हो रहे हैं। और आपको इसे माउस को हटा देना बंद करना है तो तीन सेकंड तक आप प्रेस कीजिए तो ऑटोमेटिकली वो माउस गायब हो जाएगा। इधर आप देख सकते हैं। तो दोस्तों ये गायब हो चुका है। और एक एक बार ऐसा भी हो सकता है दोस्तों, थोड़ा मुझे भी प्रैक्टिस करना होगा, मुझे उतना प्रैक्टिस नहीं हो चुका है। आप प्रैक्टिस कीजिए दोस्तों, ये अच्छे से काम करेगा।
Activate.
दोस्तों एक एक बार आपका टीवी ऐसे बातें करेगा। इसे ऑफ करने के लिए सेटिंग में जाना होगा। सेटिंग में जाकर डिवाइस प्रेफरेंसेस और उसके नीचे आकर ये साउंड को, जो साउंड आ रहा है ना, इसे ऑफ करने के लिए मैं बता रहा हूँ। तो एक्सेसिबिलिटी में जाना होगा, जाकर टॉक बैक को ऑन है दोस्तों, इसे ऑफ कीजिए। एक एक बार ऑटोमेटिकली
OK. Talk back off.
एक एक बार ऑटोमेटिकली ये, ये ऑन हो जाएगा। जब भी आप इस ऐप को यूज़ करेंगे तो इसे आप ऐसे ऑफ कर सकते हैं। ये एक ही दिक्कत आपको आने वाला है दोस्तों। दोस्तों Jio TV फुल स्क्रीन वाला वीडियो भी हमारे हमारे चैनल पर मैं अपलोड कर रहा हूँ, इसलिए हमारे चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। इधर आप देख सकते हैं ये मेरे पास Jio TV फुल स्क्रीन का है दोस्तों। तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। मिलते हैं अगली वीडियो में। नमस्कार।